हेलो स्टूडेंट, आप सभी का सक्सेस कोचिंग सेंटर की ऑनलाइन क्लासेस में स्वागत है। हम लोग प्रतिस्थापन के द्वारा अवकलन पढ़ रहे थे, तो उसमें एक सवाल जो भी आपका बाकी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, आज उसी के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चले फिर शुरू करते हैं। तो हमारा क्वेश्चन है कि y बराबर log under root one plus sine x upon one minus sine x, ये हमारा क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन में आपको ये सीखना है कि इसका अवकलन कैसे करेंगे। वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पहले आपको मैं बता देता हूँ कि वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो तीन बातें सीखेंगे। पहली बात तो आप ये सीखिए कि आपको मैंने कहा था कि cos square x plus sine square x का मान एक होता है। ये त्रिकोणमिति का पहला फार्मूला भी है और आप सभी इससे परिचित भी हैं, ठीक है। त्रिकोणमिति का पहला फार्मूला और इससे परिचित भी हैं। अगर आप इसमें बाई टू कर देते हैं तो ये लीजिए बाई टू कर दिया, ठीक है, तब भी इसका मान एक ही रहता है। तो जहां पर आपके क्वेश्चन में एक लिखा है वहां पर आप लिखोगे cos square x by two plus sine square x by two is equal to one लिख देना है, ठीक है। फिर आपको एक और फार्मूला पढ़ाना है कि साइन टू एक्स बराबर आपका होता है two sine x into cos x होता है। अब आप अगर इसमें बाई टू से भाग दे देते हैं थीटा में तो भाई ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा और टू से टू कैंसिल हुआ तो sine x is equal to आपको मिलेगा two sine x by two और इंटू में मिल जाएगा कास एक्स बाई टू, ठीक है। अब ये जहां टिक मार्क लग रहे हैं ये दोनों फार्मूले आपके सवाल को हल करने में बहुत ज़्यादा सहायता करेंगे। तो एक बार इन्हें फिर से देख लीजिए। लिखा हुआ है cos square x by two plus sine square x by two, इसका मान होता है एक, और उसके बाद फिर आपका लिखा हुआ है साइन टू एक्स जो कि आपका होता है two sine x by two into cos x by two. अब बाई टू इसलिए किया गया क्योंकि वहां पर आपका केवल साइन एक्स लिखा हुआ है तो आपको फार्मूला साइन एक्स का रखना पड़ेगा, इस वजह से हमको वहां पर बाई टू करना पड़ा। अब आप इसमें मान रख दीजिए तो देखिए फिर क्या मिलता है, y लिख लिया, फिर लॉग लिख लिया, अंडर रूट लिख लिया, जहां पर एक लिखा है उस एक की जगह पर आपको लिखना है cos square x by two, फिर लिखना है आपको sine square x by two, और उसके बाद जहां पर साइन एक्स लिखा है उस साइन एक्स की जगह पर आपको लिखना है two sine x by two into में कास एक्स बाई टू, इतना लिख देना है। फिर उसके बाद नीचे आ गए, जहाँ पर आपने वन लिखा हुआ है उसकी जगह पर लिख दें cos square x by two, फिर लिख दें sine square x by two, फिर जहाँ साइन एक्स, ये वाला देख रहे हैं ना, जहाँ साइन एक्स आपका लिखा हुआ है इसकी जगह पर लिख दें two sine x by two into में कास एक्स बाई टू लिख दीजिए, ठीक है। और अब शायद आप मेरी बात समझ जाएंगे आसानी से। सोचिए अगर ये ए होता ये बी होता तो क्या फार्मूला बनता, A square plus B square plus two A B, यही फार्मूला बनता, ठीक है। अगर ये ए होता ये बी होता तो फार्मूला बनता A square plus B square plus two A B. उसी तरह से नीचे वाला ए स्क्वायर है कि नहीं, भाई नीचे वाला भी आपका क्या है, ए स्क्वायर, ए स्क्वायर के बाद फिर उसके बाद है आपका प्लस का बी स्क्वायर माइनस का टू ए बी है, ठीक है। तो शायद आपने ये फार्मूले ज़रूर पढ़े होंगे और इन फार्मूलों के हिसाब से ऊपर वाला बनेगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये ऊपर वाला आपका क्या बनेगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर बनेगा, और नीचे वाला क्या बनेगा, ए फिर माइनस फिर बी, है ना। ऊपर वाला बन गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर और नीचे वाला बन गया ए माइनस बी का होल स्क्वायर। अब शायद आपने ये पढ़ा है कि स्क्वायर अंडर रूट से बाहर आ जाता है, ठीक है। आपने ये सीखा है कि जो स्क्वायर है वो अंडर रूट से क्या होता है, बाहर आ जाता है, ठीक है। निकाल लीजिए तो भाई अंडर रूट से बाहर आया तो आएगा cos x by two plus का आएगा साइन एक्स बाई टू आएगा, ये वाला भी बाहर आ जाएगा तो आपको मिलेगा कास एक्स बाई टू और माइनस का आएगा साइन एक्स बाई टू आ जाएगा, ठीक है। हमने क्या किया कि अंडर रूट से बाहर निकाल लिया। ये आपकी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंडीशन है, ठीक है। ये आपको अवकलन में कई जगहों पर मिलेगी, इसलिए मैंने अभी लिख दिया वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंडीशन है। और ऐसी कंडीशन में क्या करते हैं, चलो मैं आपको बताता हूँ। ऐसी कंडीशन में आप लिखेंगे अंश व हर में, क्या लिखेंगे, अंश व हर में, और फिर लिखेंगे कास एक्स बाई टू से भाग देने पर, ठीक है। ये इसकी एक बहुत महत्वपूर्ण कंडीशन है, तो इस कंडीशन को आप लोग गौर से देख लीजिए। अब आपसे मैंने ये इसलिए कहा है कि चूंकि ये कंडीशन कई बार आती है, एक दो बार नहीं, ये कंडीशन कई बार आती है कि cos x by two plus sine x by two लिखा होता है, माइनस लिखा होता है, तो ऐसी कंडीशन में आप क्या करते हैं, अंश व हर में कास एक्स बाई टू से भाग देते हैं, ठीक है।
तो अब चलिए भाग देखते हैं और भाग देकर देखेंगे क्या मिलेगा। तो लिख लिया y, फिर मैंने लिख लिया लॉग। अब आपका नंबर है तो गौर से देखना, कास एक्स बाई टू में कास एक्स बाई टू से भाग दीजिए तो कितना आ जाएगा एक, कास से कास कट गया है ना। और साइन में कास का भाग देंगे तो साइन बटे कास आपका क्या होता है, टेन एक्स बाई टू होता है, हो गया। अब यहाँ देखिए कास से कास क्या होगा, कट जाएगा, कास से कास क्या होगा, कट जाएगा। तो जब कट जाएगा तो क्या मिलेगा, एक। ये साइन बटे कास अगर आप करेंगे तो ये साइन बटे कास आपका हो जाएगा टेन एक्स बाई टू हो जाएगा। और आपको मैं बता दूं ये भी आपकी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंडीशन है, ठीक है। दरअसल ये सवाल है, आपको अगर कभी सवाल देगा ना तो ये वाला हिस्सा अलग लिख के दे देगा, कहेगा अवकलन करो तो इसके आगे लगाना है, अगर केवल इतना लिख के दे दिया तो इसके आगे लगाना है। अभी एक और सवाल बनेगा, केवल उसको दे दिया तो उसके आगे सवाल लगाना है, ठीक है। तो सवाल आपके अलग अलग तरीके से हैं, लेकिन देखिए कितना, इसीलिए मैंने कहा वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, इसके अंदर चार क्वेश्चन है और सॉल्यूशन कंटिन्यू चलता रहता है, ठीक है। तो अच्छा, सवाल को आगे बढ़ाते हैं। जहाँ पर आपने एक लिखा हुआ है उसकी जगह पर आप लिखिए टेन पैंतालीस, पता है ना पैंतालीस का मान क्या होता है, एक। टेन पैंतालीस का मान क्या होता है, एक होता है। और पैंतालीस को आप लिखते हैं पाई बाई फोर, और उसके बाद मैंने लिख दिया प्लस का टेन एक्स बाई टू लिख दिया, वन की जगह वन, और यहाँ पर फिर से लिख दिया टेन पाई बाई फोर और इंटू में लिख दिया टेन एक्स बाई टू। अब आप कहेंगे सर इस वाले वन की जगह पर क्यों नहीं लिखा, तो भाई एक कारण ये है कि mathematics हमें जब फार्मूले सिखाती है तो उन्हें हमें याद रखना चाहिए, और मैंने ये प्रयास किया है कि मैं इसे एक फार्मूला बना सकूं जिससे ये छोटा हो जाए और हमें प्रतिस्थापन देने में ज़्यादा समस्याएं ना हो, ठीक है। तो क्या फार्मूला बना, tan A plus tan B बटे one minus tan A into tan B. अब आप सोचें सर इसको लिखने से कहीं गड़बड़ तो नहीं होगा? नहीं होगा, क्योंकि 45 का मान होता है एक, और एक का गुणा आप कहीं भी करा दीजिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये बात फैक्ट है भाई, एक का गुणा आप कहीं भी करा दीजिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ, तो ये फार्मूला किसका बना, tan A plus tan B बटे one minus tan A into tan B का। तो अब आपको मिल जाएगा y बराबर लॉग फिर टेन ए प्लस बी, क्या मिल जाएगा, ए प्लस बी, ए की जगह पाई बाई फोर, अब बी की जगह पर एक्स बाई टू। अब ये भी एक क्वेश्चन है, ठीक है। ये देखिए तीसरा क्वेश्चन आ गया। अब इसके आगे हल करते हैं। तो इसमें हमको क्या करना है, लिखेंगे माना Pi by four plus x by two को मान लिया t। तो अब आप मुझे बताओ y का अवकलन क्या आता है, d y by d x, फिर मैंने लिख लिया d बटे डी एक्स, फिर लिख लिया लॉग t। अब आपको मैंने सिखाया है कि x के सापेक्ष t का अवकलन नहीं होता, ठीक है, ये बात आप बेहतर जानते हैं कि x के सापेक्ष t का अवकलन नहीं होता, तो ऊपर नीचे मैंने dt dt से गुणा करा दिया। अब जब ऊपर नीचे गुणा कराया तो जहाँ पर, जहाँ पर dx लिखा है वहाँ dt लिख दिया, क्योंकि इनके स्थानों को बदलना पड़ता है, तो dt लिख दिया, तो ये वाला तो हो गया लॉग t, ये लो। अब जहाँ पर dt है वहाँ dx लिख दिया, ये देख रहे हैं ना, जहाँ dt है वहाँ dx लिख दिया, फिर d लिखा, अब बचता है t, क्या बचता है t। अब t की जगह पर आप क्या लिखोगे, t की जगह पर लिखेंगे tan pi by four plus x by two. तो फिर से देख लो, आप सभी देख लीजिए भाई t का मान रखा है मैंने, ठीक है। अब आपको क्या आना चाहिए, फार्मूला। कैसा फार्मूला कि लॉग टी का अवकलन क्या होता है, वन अपान टी, सही है, लॉग टी का वन अपान टी। हाँ, यहाँ आप क्या लिखोगे, माना pi by four plus x by two को मान लिया पी, और जब आपने पी माना तो ये वाला आपका आ जाएगा टेन पी, तो ऊपर नीचे गुणा किससे होगा, डी पी और डी पी से। भाई ये टेन पी हो गया, तो ऊपर नीचे डी पी डी पी से गुणा हुआ, स्थानों को बदल दो, ठीक है, कोई बात नहीं, बदल दीजिए, तो ये वन अपान टी आ गया। अब जहाँ पर डी एक्स है वहाँ पर पी आ गया, और उसके बाद ये हो गया टेन पी। हाँ, जहाँ पी है वहाँ क्या आएगा, एक्स, स्थानों को बदला है ना, तो जहाँ पी है वहाँ एक्स आएगा, डी की जगह डी नोट कर लिया। अब बचा पी, तो पी की जगह पर लिखेंगे पाई बाई फोर प्लस का एक्स बाई टू, ठीक है। अब, अब क्या कर सकते हैं, अब सवाल को आप थोड़ा सा और आगे ले जाइए तो आपको मिलेगा d y by d x बराबर, फिर टी का मान रखो, टी का मान है भाई टेन, फिर क्या है pi by four plus x by two है, ये तो मैंने यहाँ पर लिख लिया, जानते हैं किसका मान है, टी का। आप बताओ टेन पी का अवकलन क्या आता है, sec square P. Tan P का क्या आता है, सेक स्क्वायर पी। आपने पढ़ा है कि टेन थीटा का अवकलन सेक स्क्वायर थीटा आता है, तो टेन पी का आ गया सेक स्क्वायर पी, और मैं चाहूँगा कि आप पी का मान रख दीजिए। तो अब यहाँ पर जैसा कि आपसे मैंने कहा कि टेन थीटा का अवकलन होता है सेक स्क्वायर थीटा, तो टेन पी का आएगा सेक स्क्वायर पी, पी का मान रख दीजिए, तो पी का मान लिखेंगे pi by four plus x by two.
और एक और बात मैं आपको बता दूं, ये पाई बाई फोर मैच नहीं करता तो उसे कहेंगे अचर पद। ये पाई बाई फोर मैच नहीं करता तो अचर पद, अचर पद का अवकलन जीरो। हाँ, एक्स बाई टू मैच करता है तो मैंने वन बाई टू को बाहर निकाल लिया, एक्स बाई टू मैच करता है तो वन बाई टू बाहर निकाल लिया, तो बचा एक्स, और एक्स का अवकलन क्या होता है, एक। आपने पढ़ा है, सीखा है कि एक्स का अवकलन एक होता है। सवाल अब आगे जाएगा और थोड़ी सी सावधानी अभी भी रहेगी। वन बाई टू तो मैंने निकाल लिया बाहर, ये वाला, ठीक है। और जैसा कि आप सबको पता है कि टेन का मतलब होता है साइन बटे कास। शायद ही कोई ऐसा हो जिसने ये ना पढ़ा हो कि टेन का मतलब होता है साइन बटे कास, मैंने लिख दिया। और सेक स्क्वायर का मतलब होता है कास स्क्वायर। फिर उसके बाद ये पाई बाई फोर और एक्स बाई टू कर दिया तो स्क्वायर से कास क्या होगा, कट जाएगा, क्योंकि सेक स्क्वायर का अपोजिट होता है कास स्क्वायर। हाँ, अब आपको आगे क्या करना है, d y by d x लिख लीजिए। उसके बाद नहीं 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 एक और काम डायरेक्ट यहीं कर लेते हैं कि आपको एक बात पढ़ानी है कि साइन टू थीटा का सूत्र जानते हैं क्या होता है, two sine theta into cos theta. ये एक फार्मूला है। फार्मूला क्या है कि साइन टू थीटा बराबर होता है two sine theta into cos theta. तो शायद आप मेरा उद्देश्य समझ गए मैं कहाँ की बात कर रहा हूँ। ये वाला टू साइन थीटा, देखो जो यहाँ ब्रैकेट में वही यहाँ पर ब्रैकेट में है, तो ये फार्मूला बनेगा two sine theta cos theta का। और two sine theta cos theta होता है साइन टू थीटा, तो साइन की जगह साइन लिख लिया, टू की जगह टू लिख लिया, थीटा की जगह पर लिख दिया pi by four plus x by two लिख दिया। तब आपको यहाँ पर d y by d x मिला, क्या मिला चलो बताओ भाई, दो से चार काट दो तो दो दूना चार, ये देखो दो दूना चार, और दो से दो काट दो तो क्या मिल गया, एक्स मिल गया। तो आपको यहाँ पर d y by d x मिलेगा साइन नब्बे प्लस थीटा, साइन नब्बे प्लस थीटा क्या होता है, कास थीटा, साइन नब्बे प्लस थीटा कास थीटा होता है। तो कास एक्स का अवकलन, सॉरी उल्टा क्या हो जाएगा, सेक एक्स। तो ये d y by d x आपका फाइनल रिजल्ट निकल आया कि d y by d x कितना आएगा, सेक एक्स आएगा, ठीक है। और मैं आपको समझा दूं ये सवाल इतना लंबा क्यों है, इसके अंदर चार क्वेश्चन हैं। ये पहला क्वेश्चन है, ये दूसरा क्वेश्चन है, ये तीसरा क्वेश्चन है और ये चौथा क्वेश्चन है। चार क्वेश्चन इसके अंतर्गत हैं और आप जब आगे सीखेंगे ना तो ये चारों आपको अलग-अलग भी मिलेंगे। तो सवाल थोड़ा सा बड़ा है, मैं आप चाहूँगा कि एक बार फिर से आपको प्रयास करके समझा दूं। तो चलिए कोशिश करिए भाई। Cos square theta plus sine square theta का मान क्या होता है, एक। अगर हम लोग बाई टू लिख देते हैं तो कोई खास फर्क नहीं पड़ता है ना, बाई टू लिख देते हैं तो कोई खास फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। साइन टू थीटा बराबर two sine theta cos theta, दो से भाग दे दो, दो से दो कट गया तो साइन एक्स बराबर आ गया two sine x by two cos x by two. इसके बाद क्या करना है, जहाँ पर एक लिखा है वहाँ पर ये लिख दीजिए, जहाँ साइन एक्स लिखा है वहाँ पर ये लिख दीजिए, और मैंने लिख दिया। आप समझदार हैं कि A square plus B square plus two A B का मतलब क्या होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, नीचे वाला ए माइनस बी का होल स्क्वायर, भाई स्क्वायर अंडर रूट से बाहर आ जाएगा, बाहर आ भी गया। अब बाहर आ गया तो उसके बाद अंश व हर में कास एक्स बाई टू से भाग दे दिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है। जब भाग दिया तो कास से कास कटा, साइन बटे कास टेन हो गया, कास से कास कटा, साइन बटे कास टेन हो गया। जहां एक लिखा है वहां टेन पैंतालीस लिख दिया, कारण क्या है, पैंतालीस का मान एक होता है। यहाँ पर एक लिखने से कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, इससे एक प्रॉपर फार्मूला बन गया कि tan A plus tan B बटे one minus tan into tan B, सूत्र होता है टेन ए प्लस बी का। इतने को आपने टी मान लिया, लाख टी हो गया, एक्स के सापेक्ष टी का अवकलन नहीं होता, डी टी डी टी से गुणा करा दिया, लाख टी का हो गया वन अपान टी। ये जहाँ टिक मार्क लगा है इस टी का मान मैंने tan pi by four plus x by two लिखा, pi by four plus x by two को पी मान लिया तो ये हो गया टेन पी। डी एक्स और डी पी के स्थानों को बदल दीजिए तो टेन पी और यहाँ पर अब भाई पी का मान भी तो रखना पड़ेगा, ये जो ऊपर पी लिखा है इसका मान रख दिया। टेन थीटा का अवकलन क्या होता है, सेक स्क्वायर, भूलिए नहीं ये टी है, मैंने टी का मान यहाँ पर रखा है, ये पी है तो tan P sec square P, P का मान रखा, पाई बाई फोर का अवकलन जीरो, कारण इसमें एक्स नहीं है, ये अचर पद है। एक्स बाई टू से वन बाई टू तो निकाल लिया तो बचा एक्स, एक्स का अवकलन एक आ गया। टेन को मैंने लिखा साइन बटे कास, सेक स्क्वायर को लिख दिया one upon cos square, cos से स्क्वायर कट जाएगा, two sine theta into cos theta two, फिर sine theta into cos theta सूत्र होता है साइन टू थीटा का, साइन लिखा टू लिखा, थीटा की जगह pi by four plus x by two लिख दिया, दो दूना चार किया, दो से दो कट गया, साइन नब्बे प्लस थीटा होता है कास थीटा और कास का उल्टा क्या होता है सेक थीटा, ठीक है। तो इस तरह से आपका ये very very important question complete हो गया और आज आप केवल इतना ही सीखेंगे। तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप या तो व्हाट्सएप पे पूछ लीजिएगा या कॉल करके, ठीक है। धन्यवाद।